हेलो फ्रेंड्स, आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट न्यूज़। दोस्तों, आपके लिए एक बहुत बड़ा रिलीफ दिया गया है GST के अंदर, जिसके बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिलते रहें। दोस्तों, आज मैंने आपके साथ एक अपडेट शेयर किया था जहां पे आपको बताया था कि अब जो फंक्शनैलिटी है टू फाइल रिवोकेशन एप्लीकेशन वो इनेबल कर दी गई है GST पोर्टल पर, लेकिन उसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट चेंजेस किए गए हैं, जो रिलीफ दिए गए हैं वो मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करूंगी। अब ये नई जो एडवाइजरी आई है इसको हम देखते हैं, ये एडवाइजरी क्या कहती है। तो ये एडवाइजरी, इसकी डेट आप देख पा रहे हैं सिक्स अगस्त है। In view of removal of difficulty order number one by twenty twenty जो कि 25 जून को आया था, जो अपनी प्रीवियस वीडियो में मैंने आपके साथ डिस्कस भी किया है। The restriction on filing revocation application in case it was rejected has been removed. तो यहाँ पे जो बहुत ही इम्पोर्टेंट रिलीफ दिया गया है इस एडवाइजरी के अंदर कि पहले आपकी अगर रिवोकेशन वाली एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गई है, पहले इस जो ये रिलीफ दिया गया है इससे पहले क्या था कि अगर आपने रिवोकेशन के लिए अप्लाई कर दिया है और आपकी जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट हो चुकी है तो दोबारा से आप रिवोकेशन के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पे इस एडवाइजरी में आपको कहा गया है the restriction on filing revocation application in case it was rejected has been removed. तो वो जो रिस्ट्रिक्शन है उसे रिमूव कर दिया गया है। इसका ये मतलब हुआ कि अगर आपने पहले कोई रिवोकेशन के लिए अप्लाई किया है और आपका रिवोकेशन रिजेक्ट हो गया है तो भी आप दोबारा से रिवोकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Aggrieved taxpayer can file application of revocation of cancellation of registered once again. तो आप दोबारा से अपने रिवोकेशन के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट रिलीफ इस एडवाइजरी में दिया गया है। नेक्स्ट जो इन्होंने कहा है, further those tax payers who have filed appeal against rejection of revocation application. अब बात आती है उन टैक्स पेयर्स की जिन्होंने अपील फाइल की थी रिजेक्शन ऑर्डर के अगेंस्ट। अगर मैं आपको इसकी पुरानी एडवाइजरी याद दिलाऊं तो वहाँ पे कहा गया था कि अगर आपका रिवोकेशन रिजेक्ट हो गया है तो आप उसके लिए अपील फाइल कीजिए और अगर डिसीज़न आपके फेवर में आता है तो उस डिसीज़न, उस फेवरेबल डिसीज़न को आपको अपलोड करना होगा पोर्टल पर जा कर के।
अब यहाँ पे वही बात की गई है कि those tax payer who have filed appeal against rejection of revocation application, Jin tax payer ने अपील के लिए फाइल कर दिया है, जिनकी जो रिवोकेशन एप्लीकेशन है रिजेक्ट हो गई थी और उन्होंने आगे अपील के लिए फाइल कर दिया है and decision is still pending, और उस अपील का जो डिसीज़न है वो अभी तक पेंडिंग है, they may also file the revocation of cancellation. तो वो टैक्स पेयर भी अब दोबारा से रिवोकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये दो बहुत ही इम्पोर्टेंट चेंजेस इस एडवाइजरी के द्वारा इशू की गए गए हैं, आप लोगों को दिए गए हैं जो ये एडवाइजरी आई है। Tax payer is required to log in and navigate to services. उसके बाद सबसे पहले आपको अपना अकाउंट में लॉग इन करना है, सर्विसेज में जाना है, रजिस्ट्रेशन में जाना है, application for revocation to file the application for revocation, तो आपको वहाँ पे जा कर के एप्लीकेशन फ़ाइल करनी है। तो जो ये एप्लीकेशन फ़ाइल करने की फंक्शनैलिटी है वो आज यानी कि 6 अगस्त से शुरू कर दी गई है। तो ये दोनों ही इम्पॉर्टेंट रिलीफ है जो कि यहाँ पे आपके साथ मैंने डिस्कस किए हैं। इस वीडियो को शेयर ज़रूर करते रहिएगा। Thank you for watching.